सिर्फ 15 दिन ये दो उपाय कर लो बिना दवा के ही आप अपने कोलेस्टोल को कंट्रोल में कर लेंगे नमस्कार दोस्तो आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि कोलेस्टोल आप घर बैठ कर ही कैसे सही कर सकते हैं वो भी बिना दवा के दोस्तो कोलेस्टोल क्या होता है ये एक तरह का वसा यानि की मोम जैसा पदार्थ होता है जो शरीर में कोशी का जिल्ली और कुछ हामोंस और विटामिन D बनाने के लिए महत पूर्ण है कोलेस्टोल दो तरह का होता है HDL और LDL HDL यानि की हाई डेंसिटी लिपो प्रोटीन इसे अच्छा कोलेस्टोल माना जाता है और दूसरा होता है LDL यानि लो डेंसिटी लिपो प्रोटीन इसे बैड कोलेस्टोल भी कहा जाता है तो bad cholesterol जो होता है वो खून के परवा की जो नलिया होती है उसमें जमा होने लगता है जिससे हमें हार्ट समंदी प्रोब्लम आने लगती है तो हमारे श्रीर में इन दोनों cholesterol का balance होना बहुत ही जुरूरी है दोसो cholesterol आज की date में ऐसी मुसीबत बन चुका है कि युवा हो या फिर बुड़े विक्ती या फिर बच्चे ही क्यों ना हो सभी के लिए एक खत्रा बन चुका है और इसमें हमें चोकन रहने की भी जूर्थ है दोसो ये एक ऐसा खत्रा है जब ये आता है न तो आपको कानोखान ख़बर नहीं होती और अचानक से कुछ ऐसा हो जाता है जो संभालना बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है जब ये मुसीवत इतनी बड़ी है तो क्यों न आज से ही हम इसको सही करने के लिए कुछ ऐसे कदम उठा लें जिससे ये प्रोब्लम आपके सामने कभी न आए दोस्टो कॉलेस्टोल से बचने के लिए आप अपने घर में ही step by step कुछ planning बना सकते हैं जिससे आप कॉलेस्टोल से बचे रहेंगे कॉलेस्टोल बढ़ने की सिती नहीं आएगी नहीं आपको हार्ट समंदी कोई प्रोबलम आएगी तो चलिए आपको बताते हैं आपने कौन से दो नुस्खे लेने हैं जिसके प्रियोग से आप अपने कोलेस्टोल को खुद बखुद सही कर सकते हैं दोस्तों कोलेस्टोल शरीर की जूर्थ होती है कॉलेस्टोल एक केमिकल कमपाउंड होता है जिसकी जूर्थ सेल के निर्मान और हामोंस के लिए होती है इसके सिर्फ बढ़ जाने पर आपके श्रीर को नुकसान होने लगता है हार डिजीज, हार अटैक जैसी प्रोब्लम आपके सामने आ जाती है तो चलिए आपको बताते हैं वो दो नुसके कौन से हैं पहला नुसका पहला नुसका आपने करना है अरजुन की चाल के साथ अरजुन की चाल आपको पंसारी की दुकान से इजिली मिल जाएगी या फिर आप सड़क के किनारे अरजुन के पेड़ खड़े होते हैं उससे भी चाल ले सकते हैं आपने क्या करना है एक गिलास पानी लेना है और अर्जुन की चाल को साफ करके पानी में डालना है इस तरह से एक दो टुपड़े ले ले और पानी में डालने साथ ही आपने डालचीनी डालनी है चुटकी भर और इस पानी को आपने उबालना है उबालना कग तक है जब तक ये आधा ना हो जाए जब आपका पानी आधा हो जाएगा यानि एक गिलास पानी लिया था आपने आधा गिलास हो जाएगा तब तक आपने इसको उबालना है और उबालने के बाद आपने इसको गरम गरम ही पी लेना है ऐसा आपने 15 दिन करना है करना कब है इसको आपने लेना है श्याम को खाना खाने से एक घंटा पहले आप देखना 15 दिन में कि आपके कॉलेस्टोल वाली समस्य कैसे सही होती है इससे क्या होगा आपके शिरीर में खुन पतला होगा पतला होने की लहसुन का सेवन करना है वो कैसे करना है आपने दो से तीन कली लहसुन की लेनी है और उसे थोड़ा सा कूट लेना है चील कर कूट लेना है और कूट कर आपने दो से तीन मिनट इसको ऐसे ही रखा रहने देना है और फिर आपने गरम पानी के साथ इसका सेवन करना है दोसों यदि आप इसका सेवन पानी के साथ नहीं कर सकते तो लेसुन को आप दूद में डाल कर भी ले सकते हैं, आपको बहुत बड़िया रिजल्ट मिलेंगे, तो पंदरा दिन तक आपने इन दोनों नुसकों का सेवन करना हैं, लेसुन वाला नुसका आप सुबे कर ले, खाली पेट और अर्जुन की चाल वाला नुसका आप शाम को कर ले, दोनों ही नुसके लाजवाब हैं, 15 दिन में आपको रिजल्ट मिलेंगे, तो दोस्तों ये द बिमारियों का ये हल करेगा तो आप आज से ही इन दोनों उसके का सेवन करना शुरू करें और अपने लिए फायदा उठाएं तो है ना कमाल की बात आप घर बैठ कर ही 15 दिन में आप अपने कोलेस्टोल को सही कर सकते हैं कोलेस्टोल ही नहीं आप अपने शिरीर को ताकतवर भी बना सकते हैं मजबूत बना सकते हैं और बिमारियों से दूर रख सकते हैं तो दोस्तो कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं दोस्तो आपको नेक्स्ट रेमी तब तक धन्यवाद